हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post में। आज थोड़ा सा लेट हो गए हैं आपको अपडेट देने में। देखिए, यूपी बीएड counselling आपकी 19 November यानी कल की डेट से शुरू हो गई थी। रजिस्ट्रेशन भी कुछ लोगों ने कल कर लिया था, कुछ लोग आज करेंगे। कॉलेज फिलिंग आज से आपका स्टार्ट हो रहा है, यानी कॉलेज लॉक करना कैसे करना है, आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। उससे पहले आपको बहुत ही ज़रूरी अपडेट ये देनी है कि लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा न्यू कॉलेज लिस्ट जारी कर दी गई थी। वो कॉलेज लिस्ट क्या है, मैं अभी ऑफिशियल वेबसाइट में भी चलूँगा, तो पहले आप जल्दबाजी ना करें। मैंने देखा है कई लोगों ने मॉर्निंग में ही फटाफट से जो है ना कॉलेज फिलिंग कर दिया और लॉक भी कर दी सीट। तो आप ही गलती कर रहे हो। पहले आप ये देखो कि कौन-कौन से कॉलेज हैं जो कि आपके एरिया में है, आपके नियर हैं, आपके लिए बेस्ट रहेंगे, ठीक है। तो ये गलती नहीं करनी है। तो 20 November की पहले आवश्यक सूचना जो है ये है कि न्यू कॉलेज लिस्ट क्या है, कैसे डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा। उसके बाद में कॉलेज लॉक कैसे करने हैं ये आपको ध्यान देना है। और सरकारी कॉलेज अगर आपको चाहिए, कुछ लोग हैं जिनको सरकारी कॉलेज से ही बीएड करना है क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो कर पाएँ, ठीक है ना। क्योंकि भैया बावन हज़ार दो सौ पचास रुपये लगना है, नहीं है इक्यावन हज़ार दो सौ पचास रुपये किसी के पास, तो कैसे कर पाएगा। तो वो फिर क्या करेगा भाई, गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस कम है, पंद्रह हज़ार है कहीं पे, ग्यारह हज़ार है, सात हज़ार है कहीं पे, इक्कीस हज़ार भी है, तो अपने हिसाब से भाई लोग एडमिशन लेना चाहेंगे, ठीक है। तो पहले हम लोग चलते हैं न्यू कॉलेज लिस्ट हमें कैसे डाउनलोड करना ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो दोस्तों आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट में, आप देख रहे होंगे ये आपका है बीएड एडमिशन 2020 के लिए, जहां पर सारे अपडेट्स दिए गए हैं। ये कॉलेज डिटेल आप यहां पर देख रहे हैं, यहां पर साफ-साफ देख रहे होंगे कॉलेज लिस्ट, ठीक है ना, जो कि आपकी updated है 19 November 2020 की। यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। अगर आप लिंक नहीं आ, मतलब डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, आपको डायरेक्ट डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको जल्दबाजी नहीं करना है कॉलेज लॉक करने में। पहले आप एक कॉलेज की लिस्ट बना लीजिए, इसको pdf को डाउनलोड करके कि आपको कौन-कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है और आपके लिए कौन सा, जो महिलाएं हैं, जो गर्ल्स हैं, वो अपना देख लें कि आपके लिए कौन सा पास में रहेगा, कौन सा बेस्ट रहेगा आपके लिए, ठीक है ना। हाँ, अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो गवर्नमेंट पास में आपके कौन-कौन से कॉलेज हैं, ठीक है। और उस यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई कर रहे हैं एक दो कॉलेज, किसी और भी यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, कर सकते हैं बिल्कुल। देखिए कॉलेज अगर आप लॉक कर देते हैं जल्दबाजी में तो फिर गलती कर रहे हैं, क्योंकि उसके बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, फिर आपके कॉलेज लॉक हो जाएंगे, फिर आप कुछ नहीं कर सकते हो। उसमें से प्राइवेट हो गवर्नमेंट कॉलेज मिक्स कर दोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा ना, पता चला आपको एडमिशन नहीं भी चाहिए, धोखे से आपने उसको लॉक कर दिया है और तो फिर गड़बड़ हो गया काम। चलिए, तो सरकारी कॉलेज चाहिए उसके लिए भी बात करेंगे। पहले यहाँ पर चलते हैं कॉलेज लिस्ट में।
देखिए, ये जो कॉलेज लिस्ट है, ये updated कॉलेज लिस्ट है जो कि जारी की गई है, जिसमें आपका कॉलेज कोड सब दिया गया है और जो भी एडेड कॉलेज हैं वो सारे यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है ना। अच्छा, बहुत सारे लोग मेरे को कमेंट ये कर रहे थे कि जो यहाँ पर सीटें थी, जैसे एग्रीकल्चर और कॉमर्स वाली, आर्ट और कॉमर्स वाली यहाँ पर सीटें आपको यहाँ पर दिख रही हैं, और साइंस और एग्रीकल्चर वाली सीटें आपको ये दिख रही हैं, ठीक है। तो सीटें आपको यहाँ पर समझ में आ रही होंगी, आर्ट्स और कॉमर्स वाली सीटें, साइंस और एग्रीकल्चर वाली सीटें, ठीक है ना। बहुत सारे लोगों ने मेरे को ये कमेंट किया कि ये इसका इसका मतलब क्या है, तो ये थोड़ा सा अपडेट होकर के आई जिससे कि आपको इस समस्या नहीं होगी। तो आप अपने हिसाब से पहले ये देखो कि आप किस स्ट्रीम से हो, आपको कॉलेज लॉक करना है, सरकारी कॉलेज चाहिए तो सरकारी कॉलेज अगर आप कर रहे हो, फीमेल हो, तो मान लीजिए कि अगर आपको सरकारी कॉलेज चाहिए तो सरकारी कॉलेज आप यहाँ पर देख रहे हो, आर्ट्स में यहाँ पर भी सीटें ज़्यादा हैं, यहाँ पर भी ज़्यादा हैं सीटें, और यहाँ पर लगभग ज़्यादा हैं इनकी अपेक्षा। अगर आपने धोखे से ये आप देख रहे हो कि आप गर्ल्स हो और आपने यहाँ पर ये कॉलेज लॉक कर रखे हैं और इन कॉलेज को आपने छोड़ दिया है, तो फिर आपको हो सकता है गवर्नमेंट कॉलेज ना मिले। उनकी अपेक्षा यहाँ पर आप सीटें देख रहे हो 25, 35, 30, 25, इस प्रकार से सीटें आपको यहाँ पर मिल रही हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर आपका आ जाता है प्राइवेट कॉलेज। प्राइवेट कॉलेज में जो आर्ट्स की सीटें होती हैं वो साइंस और एग्रीकल्चर की तुलना में ज़्यादा होती हैं, ठीक है ना। तो ये आपकी updated लिस्ट है जिसमें सीटें बढ़ी हैं पिछली बार से। पहले सीटें कम रहती थी, अब थोड़ी थोड़ी सीटें बढ़ी। आप प्राइवेट कॉलेज में देख रहे हैं कि लगभग पहले सीटें साठ रहती थी, अब यहाँ पर आप कुल मिलाकर सौ सौ सीटें आप देख रहे हो, सौ सौ सीटें सभी में आपको मिल रही हैं। तो फिर टेंशन वाली बात नहीं है, आपको एडमिशन तो मिल ही जाएगा, लेकिन आपको किस कॉलेज में चाहिए पहले आप ये एक लिस्ट बना लो, कौन-कौन से कॉलेज आपको सेलेक्ट करने हैं। तीन चार कॉलेज सेलेक्ट करने हैं या आपके पास में केवल दो कॉलेज हैं उनमें ही एडमिशन चाहिए तो उन्हीं को लॉक कर दीजिए। अगर एडमिशन हो रहा है उनमें तो ठीक है, आपको कॉलेज मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो आपका क्या हो जाएगा, जो आपका फ़ीस है पाँच हज़ार रुपये वो आपका रिफंड हो जाएगा, ठीक है। हाँ, क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना मुझे कि अगर ये कॉलेज मिलता है तो ही बीएड करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये सारा ऑप्शन है। उसके पहले आप यहाँ पर इसको pdf को डाउनलोड करो, अपना लिस्ट बनाओ, जिस भी यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई करना चाहते हो, कई सारी यूनिवर्सिटी हैं आपकी, ठीक है। हाँ, अब एक यूनिवर्सिटी से पता चला आपने दो कॉलेज चूज़ कर लिए, एक और यूनिवर्सिटी है वहाँ से भी दो कॉलेज आपने चूज़ कर लिए, तो उनमें से कोई मिल जाएगा, काम हो जाएगा आपका, है ना। चलिए देखिए, अब बात ये करने वाले हैं कि सरकारी कॉलेज आपको कैसे मिलेगा, सरकारी कॉलेज के लिए क्या करें। तो मान लीजिए कि जो आपकी रैंक है, रैंक अगर थोड़ी ज़्यादा है, मान लीजिए कि दस हज़ार से आपकी रैंक ज़्यादा है, ग्यारह हज़ार है, बारह हज़ार है रैंक, और आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए, तो फिर आप एक काम करो, आप ये देखो कि गवर्नमेंट कॉलेज की सीटें कहाँ पर ज़्यादा हैं, कौन-कौन से गवर्नमेंट कॉलेज हैं जो कि सीटें जहाँ पर ज़्यादा हैं, और एक यूनिवर्सिटी से आप अगर अप्लाई कर रहे हो तो हो सकता है आपको ना मिले, तो दूसरा एक और यूनिवर्सिटी आप लॉक करो, उसके कॉलेज लॉक करो। लॉक पहले नहीं करना, पहले आपको वहाँ पर ऐड करने हैं, वो सारे कॉलेज ऐड कर लेने हैं, फिर आपको देख लेना है, संतुष्ट हो जाना है कि हाँ ये कॉलेज जो हमको चाहिए थे उन्हीं में से ही ये कॉलेज हमने यहाँ पर सेलेक्ट किए हैं, उसके बाद में ही आपको लॉक करना है इत्मीनान से। अगर जल्दबाजी आपने कर दिया तो पता चला आपने कुछ कॉलेज मिस भी कर दिए जिसमें आ, कि आपके लिए जो कॉलेज आपके लिए बेस्ट था वो भी कॉलेज आपने छोड़ दिया। तो ये जल्दबाजी नहीं करनी लॉक करने में, क्योंकि मेन काम आपका लॉक करना ही है, कॉलेज लॉक करना। कॉलेज अगर लॉक हो गया तो बाद में आप चेंज नहीं कर सकते हो, सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपका डिसीजन मेकिंग ऑप्शन होगा, फिर आपको डिसीजन ये लेना होगा कि आपको वो शीट एक्सेप्ट करनी है या फिर कैंसिल करनी है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना कि सरकारी कॉलेज अगर आपको चाहिए, सरकारी सीट चाहिए, तो पहले बार में आप केवल सरकारी कॉलेज ही चूज़ करेंगे और उसमें वो कॉलेज चूज़ करेंगे जिसमें सीटें ज़्यादा हैं, उनको पहले प्रेफरेंस देंगे, बाद में प्रेफरेंस उन्हें देंगे जिनमें सीटें कम हैं, ठीक है। रैंक ज़्यादा होने पर आपको ये चीज़ ध्यान देना है। और इस बार चांसेस ये हैं कि सभी जो स्टूडेंट हैं वो ये चाहते हैं कि हमको पास में ही कॉलेज मिले, वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, कोविड के चलते, ठीक है। उनके घर वाले भी नहीं चाहते कि हमारा बच्चा बाहर से जा कर के बी करे, ठीक है। तो फिर आपको यहाँ पर बेनिफिट मिल सकता है कि आप अगर आपको लगता है कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिलना चाहिए या हम हमको गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए, तो आप ज़रूर उसको चूज़ करो। अगर प्राइवेट कॉलेज कर रहे हो तो गवर्नमेंट कॉलेज को पहले प्रेफरेंस दो, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखो, ये सब चीज़ें हैं। तो सरकारी कॉलेज मिलने के चांसेस यहाँ से बढ़ जाते हैं। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो और अच्छा कॉलेज पाओगे, है ना। ये चीज़ बात सही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें, जय हिंद। और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कोई समस्या कमेंट करके पूछ लें।